नमस्ते दुफ्तों स्वागत है आपका गनित दर्शन यूट्यूब चैनल पर आज से हम न्यू टॉपिक रिंग थेरी के स्टार्टिंग कर रहे हैं यह टॉपिक शुरू करने से पहले कुछ बाते जानना बहुत जरूरी है अल्रेड़ी ग्रूप थेरी और होमोमोर्फिजम और ग्रूप यह इसके पहले आप लोगों ने पढ़ा है उसका थरोर रिविजन होना जरूरी है और दूसरी बात अभी तक जो हमने पढ़ा है अब उसका जनरलाइजेशन करने की जरूरत है तो हमें अपने दिमाज से कुछ चीजों को खाली करना जरूरी है फॉर एक्जामपल हमने प्लस मिन्स एडिशन और डॉट मिन्स मल्टिप्लिकेशन को मिनिंग के साथ जो पढ़ा हुआ है अब उसके न्यू वर्शन्स जनरलाइजेशन सेंस में हम डिसकस करने वाले हैं जैसे कि यदि हम कहें कि मैथमाटिक्स पढ़ने के लिए तीन चीज़े बहुत ज़रूरी है सबसे पहले यदि एक कोशन करें कि कोई सिंबॉल आया या उसका नेम फॉर एक्जामपल यदि हम आपके सामने ऐसा कुछ मेंशन करें और पूछे वाट इस देख तो आपके अलग-अलग आंसर हो सकते हैं कि इस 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 लाइन इस वान ये इसको थोड़ा सा और आर्टिस्टिक वे में लिखे तो आप डेफिनेटली आपका अंसर होगा इस वान फिर और ये कुछ बात करें कि वाट इस देश तो आप कहेंगे ए तो हम बहुत बेसिक कंसेप्स की बात कर रहे हैं कि सिंबॉल एंड नेम इस टू थिंस आर डिफरेंट इतने समय से हम उसको बार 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 यूस कर रहे हैं इसलिए उन दोनों को डिस्टिंग्विश करना अभी हमारे लिए मुश्किल हो रहा है यदि हम यह सिंबॉल की बात करते हैं तो यह इस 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 सिंबॉल नेम गीवन एस टू similarly we can write say this x तो यह x तो बात में आया पहले हमने उसको सिंबॉल बनाया और उसको नाम दिया x अब यह सिंबॉल को यदि हम अलग-अलग रिफरेंस में यूज करें तो उसके मिनिंग चेंज होते चले जाते हैं फिर अभी हमने तिसरी टर्मिनोलोजी यूज की मिनिंग यदि हम अलफाबेट्स में बात कर रहे हैं तो इस सिंबॉल इस्टेंट फॉर x, बिग x यदि valuation के रिफरेंस में बात कर रहे हैं तो this can be treated as wrong यदि mathematics के रिफरेंस में बात कर रहे हैं तो the same symbol can be treated as variable x and so on तो इतना discussion में तीन बाते निकल कर आ रही है first is symbol, second is its name and third is meaning given to that name यदि हमारे पास symbol है हमने उसको नाम भी दे दिया लेकिन यदि meaning प्रोवाइड नहीं किया तो वो किसी काम का नहीं होगा one basically is a symbol उसको नाम मिला one, o-n-e, one का और meaning मिला uniqueness का one is unique, sun is one ता हम इसको comfortably use कर पाएं similarly, this second is the symbol of something name given to that symbol is big A और उसको meaning provide क्या A for apple, A for ant, A for aeroplane, etc तो यो तीन टर्मिनोलोजी अभी हम बात कर रहे हैं symbol, name and meaning जब real life की बात करते हैं तो real life में भी ये तीन टर्मिनोलोजी का बहुत important role है ये concept समझना बहुत ज़रूर है otherwise आगे जैसे आप बढ़ते जाते हैं ये topic में तो आपको symbol, meaning और उसका name इसको distinguish करने में परिशानी हो सकती है तो हम बात कर रहे थे real life में जब हम इस अर्थ पर आएं तो एक symbol थे बाबा या बेबी के रूप में फिर हमको हमारे रिष्टेदारों ने चाचा चाची, मामा, मामी, नाना, नानी, दादा, दादी, पापा, ममी, बुवा, ताई, वगेरा वगेरा नाम करन संसकार हुआ और हमें नाम मिला बेसिकली हमचे symbol बाबा या बेबी के पॉर्म में उसको मिला नाम अब ये नाम और symbol इतने closely associate हो गएं इतने सालों से for example हमारा नाम रिष्टी रखा गया तो ये जो symbol था इसको नाम प्रोवाइड किया रिष्टी अब ये इतने associate हो गएं कि अलग करना जरा मुश्किल होने लगा रिष्टी कहा तो ये symbol सामने आता है ये पूरा symbol सामने आया तो रिष्टी नाम सामने आता है चलिए यहां तक तो बात है ठीक है लेकिन ये दोनों है अलग-अलग symbol is different and its name is different उनका association इतना strong हो जाता है कि उनको अलग करना मुश्किल हो जाता है अभी हमको सबसे पहले ये ring topic में जाने के पहले ये दोनों को अलग-अलग करते आना चाहिए इसलिए हमने का हमको कुछ चीज़ों से अपने दिमाग को free करना होगा दिमाग को खाली करना होगा क्योंकि जो blank slate होती है blank slate में लिखना आसान होता है लेकिन यदि कुछ लिखा हुआ रहा उसको मिटा कर यदि लिखा तो पहले के impressions वहाँ पर दिखते रहते हैं तो हम बात करते हैं symbol और name की यहाँ तक तो ठीक है लेकिन जैसे अभी थोड़ी देर पहले हमने कहा यदि meaning ना हो तो उनको use करना मुश्किल होता है वो useless होता है इसी प्रतार इस symbol को जब नाम दे दिया गया उसके बाद यदि इसको meaning ना provide किया जाए इसका purpose इसे पता ना हो तो यह जो symbol और name दिया गया है यह waste होगा, useless होगा बाटे थोड़ी सी subject पे अलग जा रही है but this is darshan, this is philosophy this is combination of mathematics and philosophy and hence the name for the methodology is ganit darshan which is the name of youtube channel also यहां दोस्तों तो life में symbol बनकर आए हमारे परिवार वालों ने उसको नाम दिया meaning देने का काम हमारा है कई बार तो हम आते हैं और चले भी जाते हैं without any meaning तो यह दि आये हैं तो हमारे आने का कुछ purpose होगा वो हमें ही खोज कर उस पर work करना जरूरी है तब हमारे existence का कुछ meaning होगा तो यह तो तीन terminology है शायद अब आप बातों को अच्छी तरह से समझ पाएं symbol, name and meaning इतने background के साथ now let us start our topic ring fairy तो first definition of associative ring theoretical topic है काफी कुछ चीज़े तो reading से clear हो जाएगी जहाँ जहाँ explanation की जरूरत होगी महां हम चीज़ों को pause करके explain करेंगे आपका पुरा focus commentary पर हो चीज़ों को सुनने के बाद समझने की कोशिश करें क्योंकि यह दी चीज़े समझ आएंगी तभी आप उन्हें reproduce कर पाएंगे अपने तरीकी से present कर पाएंगे let us consider a non empty set r on which two binary operations we are using symbol of plus usual जो symbol होता है और अब symbol यूज़ कर लिए आप उसको बुलाना है तो बुलाने के लिए कुछ तो नाम चाहिए तो called addition अब हम यहां दो इसीज़ यूज़ कर रहे है symbol और उसका नाम addition without its meaning remember this thing मतलब यह जो symbol दिखा रहा है यह symbol हमारा regular usual addition of number system नहीं है हमने तो चीज़ यूज़ कर लिए symbol and name mini हम बाजनी इसको प्रोवाइड करेंगे binary operation में तर दो element के उपर operate होगा and another operation dot symbol उसके हमने इसको नाम दे रहे है multiplication लेकिन यह multiplication को आप जो पुराना अपना multiplication है mathematics में number system के साथ उसके साथ जोड़िएगा मत हम symbol उसकर रहे है dot उसको name दिया है multiplication but without meaning meaning हम आद में प्रोवाइड करेंगे are defined then these are under addition and multiplication अब जब हम addition और multiplication की बात करें तो जब तक बोलाना जाए usual addition and usual multiplication these are different from our usual addition and multiplication बहुत बहुत क्लिरली यह बात को समझना जरूरी है then these are with operations is set to be an associative ring if following axioms are satisfied number one let it be denoted by R1 जैसे group में हम बात करते थे group की property को G1, G2, G3, G4 और associative community property दिया आजए तो उसको G5 कहा करते थे तो ऐसी ring की properties है इसके लिए उसका nomenclature हम R1, R2 और R3 ऐसा कहे रहे है now R1 is R with addition is an abelian group अब दिखने के लिए तो इस single line में दिफरा है R with addition is abelian group अब इसका थोड़ा अंदर भी जाए तो जो group की property है R के elements with operation of addition satisfy करें तो वो कौनकों सी properties होगी वो properties हो जाएगी G1 यह दोस्तों G1 with addition G2 G3 यह सब standard notation है closure property, associative property existence of identity with respect to addition existence of inverse G4 and commutative property G5 यह R के elements with respect to addition satisfy कर रह है second is R2 which is dot is associative dot is associative यह इसका हम थोड़ा detail में लिखे है तो R के ती तीन element हम small A, B, C ले ले तो A this will be A dot B dot C is equal to A dot B dot C for all A, B, C belongs to R this is associative property or means this is G2 for multiplication G2 for multiplication तो G1 कहां गया क्योंकि जब तक G1 नहीं होगा तब तक आगे की बात ही नहीं हो पाएगी तो G1 दोस्तों यहां पर है यह binary operation की बात हो रही है ना यह binary operation plus and dot are binary operation binary operation means closure property तो G1 वहां आ गया है starting में हमने दो operation ऐसे लिए जो closure property satisfy कर रहे हो और यह कोई operation closure property satisfy कर रहे तो we say that those operations are binary operations मिन सभी तक कि हमने बात की addition के लिए G1, G2, G3, G4, G5 property hold हो और multiplication के लिए G1 और G2 property true है यह तो दोनों अलग-अलग हो रहे थिया भी अब यह दोनों का combination is G3 दोनों का combination sorry R3 which says dot is distributive over addition multiplication is distributive over addition that means for all A, B, C belongs to R we have A dot B plus C is equal to A dot B plus C is equal to A dot B plus A dot C this is called left distributive property left is a multiplication distribute over addition per and second is B plus C dot A is equal to B dot A plus C dot A अब multiplication right state distribute हो रहा है addition पर दिखने के लिए बहुत simple simple सी बाते लग रही हैं लेकिन जो background हमने create किया यह भी उसका understanding हो जाए तो आगे चलकर किसी भी प्रकार का confusion arise नहीं होगा और जिन्होंने background को न समझते हुए topic को पढ़ने की कोशिश की तो उनको लगता है इतनी simple सी चीजों को पढ़ने की ज़रूरत क्या है यह तो obvious सी बाते हैं दोस्तों यह जितना obvious दिख रहा है उतना obvious है नहीं इसलिए चीजों को नए सीरे से पढ़ने के लिए हमको थोड़ा सा इसे free रखना ज़रूरी है अब यह जो जितनी property अभी तक के हमने देखी यदि इनको हम collect करें तो number of properties कितनी हो जाती देखिएगा R1 में R plus is abelian group बोलने से G1, G2, G3, G4, G5 5 properties for addition हम symbol यूज करें name यूज करें without meaning then R2 से dot is associative मतब G1 and G2 for multiplication 7 properties होगी and R3 is the relation of these two symbols dot is distributive over addition left distributivity and right distributivity इस तरह से total 9 properties के साथ R with addition and multiplication is called an associative ring अब इसको नाम associative ring क्यों का है उसके बारे में भी बात करते हैं matter को भी सास्त में लेकर चलते हैं remark ring always means associative ring अब या associative नाम आया क्यों किसकी वज़द से आया देफो R1 में addition के लिए तो 500 property satisfied हो रही थी मतब वहाँ identity element मिल रहा था with respect to addition inverse element मिल थे with respect to addition उसकी वज़द से ring को नाम नहीं मिला multiplication में associative property true होने के कारण ring के साथ हमेशा adjective जुरा होता है associative ring multiplication के लिए अब इदेफिनेशन में identity element की और inverse element की बात नहीं की गई जब इसकी बात होगी तो नाम और ring के change होते चले जाएंगे देखते हैं आगे पहले यह remark पढ़ लेते हैं ring always means associative ring always it is associative ring अब बार बार associative ring बोलने के बज़ा है we say that it is a ring क्यों लेकिन समझ में आना चाहिए G2 for multiplication की वज़ए से नाम मिला है उसको associative and this is the algebraic structure R plus dot पहले addition और फिर second operation is multiplication एक बार यह माइन में clear हो जाए तो हर बार R plus dot कहने के बज़ा we simply say ring R अब R1 में जो हम G1, G2, G3, G4, G5 की बात करते हैं तो वहाँ तो identity element की जो बात करें इसी G3 में तो इसका नाम जो अभी तक हम यूज करते हैं नाम भी 0 बोल जेते हैं इसको but meaning छोड़ कर तो this is symbol of 0 name given is 0 but without meaning तो this 0 is not our integer 0 सुनने के लिए जरा अटपटा लग रहा होगा लेकिन बड़ा interesting topic है यह background को जहन में रखकरीदी topic पढ़ेंगे तो आगे बहुत मज़ा आएगा G4 property में inverse element की बात हो रही थी with respect to addition तो यहाँ पर यह additive inverse of A belongs to R is denoted by symbol minus A अब इस minus A again is not our regular minus A additive inverse है तो A यह थी R में लिया तो उसका additive inverse is denoted by minus A होग इतनी बाते समझा रही होगी अब multiplication के लिए G1 और G2 की बात definition में हो गई अभी वहाँ G3, G4 और G5 की बाते नहीं होई थी यदि multiplication के लिए G3 true होता हो that means multiplication के लिए यह identity element मिल रहा हो तो वो property कैसे लिखे जाएंगी वो देखते है और यदि वो मिल जाता है तो रिंग इस काल रिंग विद यूनिट अलिमेंट definition is let R be a ring ring कहा इसका मतलब 5 plus 2 plus 2 9 properties already satisfied if there exist an element 1 belongs to R पुरा सा पॉद लेनी की जरूर होता है this 1 belongs to R again this 1 is symbol 1 is name given to that symbol without using its meaning meaning हम बाद में प्रोवाइट करेंगे so there exists 1 in R such that 1.a is equal to a.1 is equal to a for all a belongs to R यही तोदी है G G3 property यही ग्रूप के reference में हम बात करें तो for all elements A of group G there exists element E in G such that A.E equal to E.A equal to A यहाँ E की जगा symbol use कर रहे हम 1 दो-दो identity element की बात हो रहे है एक with respect to addition जो हमेशा ring में होता है with respect to multiplication कोई जरूरी ने ring में हो यही हो then ring is called ring with unity या ring with unit element and this one is called multiplicative identity इसको कहा था additive identity 0 को कहा था additive identity 1 को कहरे multiplicative identity and and this one is not our usual integer 1 it is not the integer 1 हमके बाल symbol with name यूज़ कर रहे without its meaning इसको clear करना ज़रूरी हूँ 1 is not the integer अब हमने हमने multiplication के लिए G1 की बात कर ली multiplication के लिए G2 की बात कर ली multiplication के लिए G3 अजी प्रूव होता हो तो ring बन गया ring with unit element G4 को थोड़ा सा side में रखते हुए G5 की बात करते है G4 भी होगा आगे discuss यह बुरिक के लिए G5 बात कर लिए G5 बात कर लिए then it is called commutative ring ring R is said to be commutative if multiplication satisfies G5 बात कर लिए G5 बात कर लिए A dot B is equal to B dot A for all A and B belongs to R एक और बात यदि multiplication के लिए G3 मिल जाए और G5 मिल जाए तो ring is called commutative ring with unit element यह दोनों एक साथ यह हो जाए तो associative ring तो हमेशा है ही मतलब यदि addition के लिए G1, G2, G3, G4, G5 है multiplication के लिए G1, G2, G3 और G5 है G4 छोड़ का अब प्रश्न उठता है कि G4 छोड़ क्यूं दिया उसके बारे में बात करेंगे आगे चलिए थोड़ा सा explanation उसके लेकि देख लिए symbol 0 is additive identity कहा था हमने तो यह additive identity का इदि multiplication के लिए हम inverse की बात करना चाहे है थोड़ी देर के लिए यही मानलो हमारा structure ऐसा हो जहाँ पर यह 0 integer 0 हो तो 0 का multiplicative inverse will not defined इसलिए अभी G4 को थोड़ी देर के लिए side में रखा है ओके? ठीक है तो multiplication के लिए G1, G2, G3 G5 मिल जाए और दोनों रिलेट हो जाए operation, addition और multiplication साज़र multiplication is distributed over addition तो जो structure होगा that structure will be associative ring तो नान थाई पहले से associative word को हटा जेते ring हो गया commutative property satisfied के इसलिए commutative ring हो गया identity element मिला इसलिए commutative ring with identity element बन गया ये तो होगी definition sites होगी सब इसके हैं अब कुछ actual examples देख लेते हैं example 1 let r be the set of integers अब देख अब मिनिंग के साथ में आ रहे है r is the set of integers plus is usual addition मतलब अब जो हम addition अभी तक के समझते आ रहे वो हमारा ये plus है dot is usual multiplication of integers right तो जड़ा और और ही बास करते है usual addition usual multiplication है r set of integers से तो r1 property satisfy होती है क्या r1 मतलब g1, g2, g3, g4, g5 for addition दो integer का addition integer g1 satisfy for addition की बास हो रहे है तीन एडी integer ले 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 तो उसमें हम bracketing shift कर सकते हैं ये असोसेटिविटी holds for addition addition के ले identity element is 0 now this 0 is integer 0 जने g3 for addition is true addition के ले ये इडी मालनो integer हम 1 ले तो उसका additive inverse will be minus 1 integer ये इडी मालनो minus 4 ले तो उसका additive inverse is 4 जने g4 is true for all integers their additive inverse exists in R addition satisfy commutative property A plus B is equal to B plus A for all A, B belongs to R therefore G5 holds ये 5 यों को मिला कर R1 holds हो गया अब R2 की बास करते है तो multiplication closure property satisfy करता है for any two integers A dot B belongs to R multiplication associative property we satisfy the fact A dot B dot C is equal to A dot B dot C for all A comma B comma C belongs to R so multiplication satisfies G2 property also what about G3 yes there exists integer 1 such that A into 1 is equal to A is equal to 1 into A for all A belongs to R therefore multiplicative identity exists in R G3 holds G4 की बास नहीं कर पाएंगे अब जो हमारा integer 0 ring में पहले से मवजुद है उसका multiplicative inverse possible नहीं कर पाएंगे अज़ा छोड़िये ना 0 को छोड़िये कोई एक साधा सा integer भी ले ले 2 ये दि ले ले तो उसका multiplicative inverse will be 1 by 2 which is not an integer इसले inverse property की बास नहीं हो पाएंगे छोड़ दो उसको commutative property multiplication satisfy commutative property means multiplication के लिए G1 is true G2 is true G3 is true G5 is true therefore this example is a commutative ring with unit element R is commutative ring with unit element अब शायद आपको बाते समझ में आ रहे होगी कि लिखते समय केवल ये दो या तीन लाईने लिखिये लेकिन जब आप इसके अंदर जाएंगे तो इसके अंदर कितनी चीज़े है this is the beauty of this topic second example R with a set of even integer R is the set of even integers under the usual operation of addition and multiplication अब देखो फिर से operation addition और multiplication usual भूल कर दिया हुआ definition में हमने meaning नहीं लिया था अब जब meaning दिया होगा तो हम meaning के साथ समझेंगे शुरू करते है usual addition और multiplication है तो R1 is true अब detail बात नहीं करते है R1 is true no problem R2 R2 is true yes associativity होचके पहले closure property for multiplication associativity for multiplication is true what about G3 for multiplication multiplication के लिया identity element होगा 1 लेकिन हमारा R दिया होगा set of even integer 1 is not even integer therefore identity element does not exist in R अब जब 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 what about commutative property multiplication satisfy commutative property yes so this ring become commutative ring but has no unit element यह add-on है ऐसा समझे ना यह जो commutative ring with unity है मतब commutative ring एक add-on pack है ring को लगा हुआ और ring with unity वो भी add-on pack है ring में unit element होना जब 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 एन unit element मतलब with respect to multiplication क्यों कोई जब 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 को बोलने की पर बैठाने की कोशिष किजिए गा एक बाते हो जाए जब आपको समझ में ऑजए तो जब आप कर विजन करें तो मनही मन confirmation की रहें से खर शाचिळों को जया है तो आप इसे प्रेज़च भी कर पाएंगे ए थर्ड एक्जामपल देखते हैं if r is the set of rational numbers under usual addition and multiplication of rational number अब फिर से usual addition और multiplication है तो r1 का कोई problem नहीं r1 true हो गया, r2 का कोई problem नहीं, वो भी true हो जाएंगा r3, multiplication is distributed over addition, r3 is also true तो ring तो बन गया, अब ring with unit element हो सकता है क्या तो multiplication के लिए identity element is 1, 1 can be written as 1 upon 1 which is a rational number, therefore this is ring with unit element g4 की बात करने हैं क्या, कर लेते 0 is the identity element with respect to addition उसका multiplicative universe की बात करेंगे, तो 1 upon 0 not exist हाँ, अब यहाँ rational number है, तो 0 को छोड़ गर बाकिये जी कोई rational number हम लेते हैं, suppose 2 by 3 तो उसका multiplicative universe will be 3 by 2 all rational number have their multiplicative universes except 0 और property true होने के लिए, सभी element के multiplicative universes exist होंगे तब हम कहेंगे, inverse property exist तो अकेला 0 si जिसका inverse exist ने हो रहा, इसलिए g4 की बात नहीं हो पाएगी what about commutativity, yes it is true for multiplication so this is again an example of commutative ring with unit element बाते समझ में आरी होगी, चली आगे अब हम हमारे regular addition और multiplication को छोड़कर कुछ और operations की बात करते हैं तो आप जो starting में हम बात कर रहे थे कि addition और multiplication without their meaning उसको relate कर पाएंगे symbol वही थे plus और dot अब वो plus और dot regular addition और multiplication के अलावा भी कुछ हो सकते हैं वो यह example से समझने का हमको मौका मिलेगा next example is show that the set R of integers modulo 7 integer modulo 7 now what is integer modulo 7 ज़र इसको भी एक्षान कते हैं under addition and multiplication so that R of integers modulo 7 under addition and multiplication modulo 7 is a commutative ring with unity integer modulo 7 मतलब किसी number को यह थी हम 7 से divide करें तो जो remainder बच्चते हैं उनका collection is the set of integer modulo 7 अब थोड़ा इसको हम एक मिनिट हाँ so R R is set of 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 is the set of integers modulo 7 residue of 7 एक्षान के सकते when we divide any number by 7 so remainder can be 0 or 1 or 2 or 3 or 4 or 5 or 6 it cannot be 7 now addition and multiplication modulo 7 are the operations defined as जब हम addition modulo 7 की बात करते हैं तो कोई दो number का addition करके उसको 7 से divide करने पर जो remainder मिलेगा that is addition modulo 7 इसी तरह से multiplication modulo 7 मतलब कोई दो number के उपर हैं हम multiplication modulo 7 operate कर रहें means what वो दो number का regular multiplication usual multiplication करके उसको 7 से divide करने के बाद जो remainder मिलेगा so this operations are defined as addition and multiplication modulo 7 on R as defined as A plus इसको मैसरेट करते हैं A addition modulo B with 7 A addition modulo 7 with B okay is equal to C what is this C is the remainder when A plus B is divided by 7 similarly A multiplication modulo 7 with B is say D which is remainder when A dot B regular product is divided by 7 अब जब यह remainder है इसका मतलब यह 7 से less होंगे हाँ 0 हो सकते है यह 0 से greater हो सकते है so from definition of operations of addition modulo 7 and multiplication modulo 7 one thing is clear C satisfies this inequality it is less than 7 and greater than or equal to 0 also D is less than 7 and greater than or equal to 0 for all A and B belongs to R इसका मतलब यह जो भी रिजल्स होंगे यह रिजल्स सब यह फिर से R में दिखेंगे NXC कोई भी हो यह इस रेंग में आ रहा है D इस रेंग में आ रहा है means this two operations are binary operation क्या होती binary operation की definition कोई भी दो element लिए उसके पर operation operate क्या result यह फिर से हमारे given set में है तो वी से दाट operation is binary closure property की definition हो गई है तो इस टो operations are binary operations on R अब बाकी की बाते करने के लिए हमको composition table बनाना पड़ेगा let us construct composition table for addition modulo 7 तो देखिए procedure समझ लीजिए elements are 0, 1, 2, 3, 4, 5 and 6 यहाँ पर भी लिख लेते हैं 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 operation is addition modulo 7 अब एक एक element को operate करना शुरू करते है 0, plus 0 अब जब हम 0, plus 0 कोल रहे हैं मतलब with operation addition modulo 7 की बात करते हैं result is the remainder of addition when divided by 7 तो 0, plus 0 is 0 when divided by 7 leaves remainder 0 0, plus 1 is 1 0, plus 2 is 2 0, plus 3 is 3 0, plus 4 is 4 0, plus 5 is 5 0, plus 6 is 6 when divided by 7, remainder is 6 को इसमें फरत नहीं है 1, plus 0 is 1 1, plus 1 is 2 1, plus 2 is 3 1, plus 3 is 4 1, plus 4 is 5 1, plus 5 is 6 1, plus 6 is 7 when divided by 7 quotient is 1 and remainder is 0 तो अब आंसर इस 0 यहाँ पर आपको ज़र पर समझ में आने लगेगा कि this is not our usual addition something different from usual addition now, we start with 2 2 plus 0 is 2 2 plus 1 is 3 2 plus 2 is 4 2 plus 3 is 5 2 plus 4 is 6 2 plus 5 is 7 when divided by 7 remainder is 0 2 plus 6 is 8 when divided by 7 remainder is 1 now with 3 3 plus 4 is 3 3 plus 1 is 4 3 plus 2 is 5 3 plus 3 is 6 3 plus 4 is 7 when divided by 7 remainder is 1 3 plus 5 is 8 when divided by oh sorry 3 plus 4 is 7 when divided by 7 leaves remainder 0 3 plus 4 is 7 leaves remainder 0 3 plus 5 8 leaves remainder 1 3 plus 6 is 9 when divided by 7 leaves remainder 2 now, we start with now, we start with now, we start with now, we start with 4 plus 0 is 4 5 6 0 1 2 3 3 1 2 3 2 6 5 plus 6 is 11 when divided by 7 remainder is 4 आपको आपको पैटन ही समझ में आ रहा है तो टेबल कम्प्लिट किया जा सकता आशनी से नाव 6 प्लस 0 इस 6 6 6 6 6 6 6 6 6 7 leaves remainder 0 then 1 2 3 4 and 5 ये तो हो गया एडिशन मोडूलो 7 पर टेबल अब इसी तरह से हम तयार करके multiplication मोडूलो 7 का टेबल देखें multiplication मोडूलो 7 multiplication मोडूलो 7 के लिए composition टेबल तयार कर रहे तो write down elements 0 1 2 3 4 5 6 यहाँ पर 0 1 2 3 4 5 6 operation is multiplication मोडूलो 7 अब दो नंबर का multiply करके उसको 7 से divide करेंगे जो remainder आएगा वो हमारा answer होगा तो 0 dot 0 0 into 0 is 0 when divided by 7 is 0 0 into 1 0 into 1 0 0 into 2 0 0 के साथ multiply करने पर सब 0 ही आएगा न यह सब 0 आएगे और 0 को जब हम 7 से divide करेंगे तो quotient will be 0 remainder will be 0 ओके चलिए 1 के साथ multiply करते 1 into 0 is 0 1 into 1 is 1 1 into 2 is 2 1 into 3 is 3 1 into 4 is 4 1 into 5 is 5 1 into 6 is 6 सबको यहीं हम 7 से divide करें तो वही remainder होंगे 2 से शुरू करें 2 into 0 0 2 into 1 2 into 2 4 2 into 3 6 यहां तक तो ठीक है 2 into 4 8 आगे जब 7 से divide करेंगे remainder is 1 2 into 5 10 आएगा 7 से divide करेंगे remainder is 3 और 2 into 6 6 to the 12 7 से divide करेंगे remainder is 5 यह row wise entry लिखते समय एक ची ज़र आप ध्यान दे सकते हैं कि यहां पर elements repeat नहीं हो रहे हैं देखिएगा यह observation की बात है 3 से शुडू करते हैं 3 into 0 0 3 into 1 3 3 2s are 6 3 3s are 9 but multiplication modulo 7 के लिए this is 2 9 when divided by 7 leaves remainder 2 3 into 4 12 यहने 5 आएगा 3 5 is the 15 15 को 7 से divide किये तो quotient is 2 7 to the 14 remainder is 1 और 6 3 6 is the 18 18 को जब divide करेंगे 7 से तो quotient will be 2 7 to the 14 remainder will be 4 ऐसा ही बागी कम्लीट करते 4 0s are 0 4 1s are 4 4 2s are 8 means 1 4 3s are 12 means 5 4 4s are 16 means 2 अब 16 means 2 मतलब अंडर multiplication modulo 7 की बात हो रही है 4 5s are 20 4 5s are 20 20 मैं से 14 गया 6 और 4 6s are 24 24 में 7 से divide करेंगे तो quotient is 3 7 3s are 21 बचा 3 remainder 3 5 के लिए 5 0s are 0 5 1s are 5 5 2s are 10 देखो जो नमबर 6 से लेस है 6 से लेस है वो तम वैसे लिख दे रहे है ठीक है? 5 2s are 10 मतलब 3 5 3s are 15 मतलब 1 5 4s are 20 मतलब 6 5 5s are 25 25 में 4 मतलब क्या हुआ? 25 को 7 से divide किया quotient is 3 7s are 21 25 में से minus किया remainder 4 विजुलाइजेशन हो रहा है? mathematics का you can treat this as also गनित दर्शन 5 6s are 30 7 से divide किया 7 4s are 28 remainder is 2 now 6 0s are 0 6 1s are 6 6 2s are 12 means 5 6 3s are 18 means 4 remainder is 4 6 4s are 24 means remainder 3 6 5s are 30 means remainder 2 6 6 is 36 36 को जब 7 से divide किया तो quotient will be 5 7 5s are 35 36 में से minus किया remainder is 1 तो यह हो गए composition table for addition modulo 7 and multiplication modulo 7 अब यह table को observe करके हमको हमारा जो पुरा solution है वो explain करना है सबसे पहले बात करते है R1 की for addition modulo 7 addition modulo 7 यह table के अंदर जितनी entry दिख रही है all entries belongs to R जरपोर वी can say that closure property holds for addition modulo 7 and G1 is true for addition modulo 7 we can verify A addition modulo 7 with B addition modulo 7 C satisfy associative property now identity element for addition modulo 7 के लिए यह जो last leftmost column है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह as it is कहा दिख रहा है किस element के नीचे दिख रहा है वो देखो तो यह 0 के नीचे दिख रहा है यह 0 का हमने कर दिया box तो यह पूरा जो leftmost column है 0 के नीचे दिख रहा है इसी तरह से यह जो topmost row है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह as it is कहा दिख रही है तो first row में दिख रही 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 किसके साइड में दिख रही है 0 के साइड में दिख रही है तो यह 0 को कर दिया box यह जो box किया है this represent additive identity with respect to addition modulo 7 तो it holds G3 holds for addition modulo 7 अब G4 की बात करनी है तो table के अंदर जहां-जहां यह additive identity है हम उनको ज़रा mark कर लेते उनको circle कर देते यह 0 circle किया second row में यह 0 यह third row में यह fourth row में यह fifth row में यह sixth row में और यह seventh row में अब यह circle इनको read कैसे करें है देखना, ध्यान से सुनना भी 0 plus modulo 7 0 is 0 फिर 1 plus modulo 7 with 6 is 0 यह यह 0 किसका result है वो देखना है उनको third row में 2 और 5 पर जब operate हो रहा है तो 0 मिल रहा है फिर 3 और 4 जब operate हो रहा है under addition modulo 7 तो 0 मिल रहा है फिर 4 और 2 जब operate हो रहा है sorry 4 और 3 जब operate हो रहा है तो 0 मिल रहा है 5 और 2 operate हो रहा है 6 और 1 operate हो रहा है तो 0 मिल रहा है तो एक हम लिखकर बताते हैं 1 यहां लिख लेते हैं 1 addition modulo 7 with 6 leaves remainder 0 which is equal to 6 addition modulo 7 with 1 ऐसे बाकी को लिखा जा सकता है तो यह property को यदि हम देखें तो यह a.b is equal to e is equal to b.e के समन दिख रही है और ऐसा हो तो we say that b is additive inverse of a operation addition वाला operation है यह तो 6 is additive inverse of 1 तो यहां से table से बोलना शुरू करते 0 का additive inverse 0 1 का additive inverse अच्छा एक काम करते 0 का additive inverse यह 0 1 का additive inverse यह 6 सारे element के additive inverse मिल रहे हैं फिर से r में तो g4 for addition modulo 7 holds और फिर हम commutativity b verify कर सकते a addition modulo 7 is equal to b addition modulo a addition modulo 7 with b is equal to b addition modulo 7 with a for all a, b belongs to r तो g1, g2, g3, g4, g5 holds for addition modulo 7 therefore r1 is true यह तो हो गया first operation के लिए बात है second operation में आ जाते multiplication modulo multiplication modulo 7 के लिए बात करते हैं तो same तरीके से सारी जो entries है यह इसके अंदर table के अंदर जितनी भी entries है सारी entries r में है कोई भी r के बाहर नहीं है entry तो we can say that addition modulo 7 sorry multiplication modulo 7 satisfy closure property associativity yes we can write no problem तो ring के लिए तर दो ही property लगती लेकिन हम commutative ring और unit element की भी बात कर लेते हैं तो देखो यहां पर unit element exist होता है क्या तो कैसे देखना उसको यह जो लेफ्ट मॉस्ट कॉलम है 0 1 2 3 4 5 6 यह एस इस कहां अपियर हो रहा है यह यहां पर second column है 0 1 2 3 4 5 6 किसके नीचे है 1 के नीचे अब यहां पर देख लेते हैं यह यहीं मानलों हम टॉप्मोस्ट रो की बात करें 0 1 2 3 4 5 6 कहां अपियर हो रहा है second row में किसके सामने वन के सामने तो इस वन इस is multiplicative identity with respect to multiplication module 7 अब इनवर्स element पता करने के लिए यह table में जहां जहां 1 होंगे यह 1 को माक करते तो देखो first row में G3 तो मिल गया है multiplicative inverse मिल रहे है क्यों देखो लिए first row में तो 1 है नहीं कहीं पर मतलब 0 का multiplicity inverse नहीं मिल रहा है बाकी के भले ही मिल जाए बाकी के भले ही मिल जाए देखो यह 1 is there यह 1 है यह 1 है यह 1 है यह 1 यह 1 तो सारे element के inverses तो मिल जाएंगे लेकिन 0 का multiplicity inverse नहीं मिल रहा है इसलिए G4 is not true ठीक है community property हो जाएगी उसका कोई प्रोब्लम नहीं है A multiplication modulo 7 with B is equal to B multiplication modulo 7 with A for all A, B belongs to R अरी property होगी R1 is true होगया R2 is true होगया कुछ additional बात भी कर ली हमने commutativity की भी बात कर ली और identity element with respect to multiplication modulo 7 की भी बात कर ली अब दोनों में जो relation है multiplication is distributed over addition it can be verified we can express this in symbolic language thus R1, R2, R3 satisfied for set of integers under addition modulo 7 multiplication modulo 7 therefore the structure of R with addition modulo 7 multiplication modulo 7 is an associative ring since identity element exists with respect to multiplication modulo 7 therefore it is ring with unit element since multiplication modulo 7 satisfies commutative property hence we finally conclude that our structure R इसको लिखकर पता देते हैं अबर structure R R R comma addition modulo 7 comma multiplication modulo 7 ये round bracket में this structure is a commutative ring with unit element अब ये जो इसनी बात है की है ये सभी को लिखना भी तो आए देख लिजिए तो जो बात है भी हमने table से explain की उनको proper way में लिख लिया जाता है from table 1 मतलब addition modulo 7 के लिख clear that G1 R is closed under addition modulo 7 G2 associativity hold for addition modulo 7 G3 additive identity exists in R and it is 0 and G4 additive inverses of 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 are respectively 0, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and all these belongs to R also commutativity holds for addition modulo 7 therefore structure R addition modulo 7 is abelian group that means R1 holds also multiplication के लिए binary operation तो हमने decide binary operation था ये बोल के लिया था और एक line और यहां लिखी जा सकती है from table 2 we can say that multiplication modulo 7 is binary operation और R is closed under multiplication modulo 7 एक line इसके पहले from table 2 we observe that तही हो जाता है वो लिशना we observe that A multiplication modulo 7 with B belongs to R for all A, B belongs to R मतब closure property for multiplication modulo 7 is true ये पहले लिख दे और उसके बाद में second properties second properties A dot A multiplication modulo 7 B with C is A dot with B dot C for all A, B, C belongs to R that means multiplication modulo 7 satisfy associative property associativity holds that means R2 holds okay yes multiplication modulo 7 is associative that means R2 holds now we can verify we can verify that multiplication modulo 7 is distributed over addition modulo 7 therefore R3 holds since R1, R2, R3 holds our structure R addition modulo 7 multiplication modulo 7 is a ring इतनी बाते तो ring के ले होगी अब जो additional property थी commutativity or identity की वो दिख ले थे from table 2 we observe that A multiplication modulo 7 with B is B multiplication modulo 7 with A for all A, B belongs to R imply R is commutative ring also there exist 1 in R such that A multiplication modulo 7 with 1 equal to 1 multiplication modulo 7 with A is equal to A for all A belongs to R means 1 is multiplicative identity that is unity in R therefore we conclude that the structure R addition modulo 7 multiplication modulo 7 is commutative ring with unity तो इस तरह से पूरी understanding के साथ solution को express किया जा सक्के है next example 5 if R is set of integers modulo 6 under addition and multiplication modulo 6 then R is commutative ring with unit element यह आप लो के लिए होंगा जैसा भी हमने modulo 7 के लिए पूरा problem सौल के है इसी तरह से modulo 6 के लिए रियाख कीजेगा अब यहाँ तो आप ring अगरे सब बता देंगे commodity ring भी बता देंगे unit element भी बता देंगे एक यहाँ एक observation की बात है देखिए जब आप यह पूरा problem स्वाल कर लेंगे अपने आपसे तो दो element यहाँ पर इसी 2 और 3 आपने R में लिए और इम पर multiplication modulo 6 यह आप composition table for multiplication modulo 6 से observe कर सकेंगे 2 multiplication modulo 6 with 3 क्या होगा देखो 3 to the 6 when divided by 6 leave remainder 0 तो 3 into 2 or 2 into 3 with modulo 6 is 0 and this 0 is identity element with respect to addition modulo 6 मतलद 2 non-zero element का product 0 आ रहा है फिर से repeat कर रहे जहां से सुनिएगा 2 non-zero element है R के जिनका product 0 आ रहा है इसका मतलद यह जो product की बात हो रही यह product हमारा usual product नहीं है usual product में ऐसा तो possible ही नहीं होता है यह जी कोई दो element का product 0 है इसका मतलद दोनों में से कोई तो भी एक 0 होगा लेकिन यहां ऐसी situation नहीं टेखने को मिल रही है नाइधर 2 is 0 नौर 3 is 0 means there exist such cases in ring theory where product is 0 with no element is 0 thus in ring it is possible that a dot b now this dot is not our usual multiplication remember this thing very clearly in your mind a dot b equal to 0 with neither a equal to 0 nor b equal to 0 इसलिए शुरू में दिमाग को थोड़ा खाली करनाई के लिए के लिए रहा था ठीक है चली आगे number 6 if r is set of n by n rational matrices r is set of n by n rational matrices but the entry is a rational number under usual matrix addition अब यहां पर जो हम operation यहां पर जो हमारा रिंग को operation ऐसा addition होता था वो operation के दिया है matrix addition now this addition is the symbol अब इसको यहां पर meaning दे रहे है matrix addition का और matrix multiplication के दूसरा operation था dot वो dot है matrix multiplication then r is non-commutative ring with unity एक वर्ड यहां पर आ रहे non-commutative because matrix multiplication is not commutative in general बाकि identity element तो मिल जेंगा n by n का that is not a problem it is not commutative तो हमने कुछ examples definition पर based देखे और property के साथ discuss भी किये how to verify whether given set with operations is a ring ring हो गया तो community ring है क्या unit element है क्या now कुछ different type of example theoretical type देखने के लिए काफी आसने हमने पहली कहा लेकिन background में understanding होना भहत जरूर है let r be a ring and a, b, c, d belongs to r then evaluate a plus b into c plus d अब यह दोनों के बीच में कुछ नहीं है bracket के बीच में मतलब यहां पर multiplication ring का जो operation है वो है दिखने के लिए तो बच्चों जैसा दिखते है यह problem solution देख लिए जिए denote c plus d is equal to say x naturally addition satisfy closure property binary operation है तो यह x r में होगा we can write a plus b into c plus d as a plus b into x c plus d की जगा x तर है अपनी जगा पर है b into c plus d अब left distributed लगा जे तो यह बन गया a c plus a d यहां बन जेंगा b c plus b d by left distributed property so complete result is a plus b into c plus d वो हो गया a c plus a d plus b c plus b d आप कह सकते हैं कि यह solve करने के लिए इतनी सारी रिंग थेरी की definition और explanation की ज़रूरत क्या थी अभी समझ में आएगा जैसे से हम आगे बढ़ेंगे ना तो इस तरह की queries का answer मिलते चले जाएगा so a dot a plus b into c plus d is equal to जैसा हम normal bracket लिए उस करते उस तरह से दिख रह है a c plus a d पहले a के साथ bracket open क्या plus b c plus b d we are generalizing the concepts जो हमने इस्कूल में पढ़े है next example prove that prove that if a comma b belongs to r then a plus b का whole square is a square plus ba plus a b plus b square where by x square we mean x into x x square is x into x way of writing x square अब अपने इस्कूल में तो पढ़ा होगा a plus b का whole square is equal to a square plus twice a b plus b square यहां twice a b तो नहीं लिखा हुआ है यहां ba plus a b लिखा हुआ है अब यहां से वो difference समझ में आएगा कि दिखने के लिए simple है लेकिन understanding ring theory का फुरी तरह चाहुना जरूरी है data x square is given as x letter a and b belongs to r कुई दो element ले ले तो उनके लिए a plus b belongs to r by address लिखना है इसका address बहुत important होगा by g1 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 अच्छे सदोछ शुनिए g1 of r1 closure property of addition right now left hand side is equal to a plus b ka whole square can be written as a plus b into a plus b abh ye a ke saad ye ye a plus b ko haam left distributive use karlo ya right distributive use karlo left distributive use karlo a dot a plus b plus b dot a plus b yeh yeh joh property likhye hai na yeh right te a plus b ko distribute kiya hai this should be pahele yeh yeh ko cut karke right distributive ki a plus b baad me likhye na a dot a plus b plus b dot a plus b so yeh right distributive ho gya this is right distributive yeh nahin it should be right a plus b ko haam right me likhya hai a per distribute kiya hai b per distribute kiya hai so by right distributivity right gh t right distributive law ab haan abh a ko left say distribute kar raha hai now by left distributive law yeh arrow nahin abh yehaan per by left distributive law left distributive law a a plus a b yeh a a diya a a b diya phir b a or b b a a is a square a a is a square a b a apni jaga hai b a apni jaga hai b b is b square by data a square हमको क्या चाहिए था पहले b a चाहिए था फिर a b चाहिए था तो अब ये a b plus b a is kohi hara nao is kohi hara nao is kohi hara nao is a list of them because of g5 of r1 commutative property of r1 abelian thana r plus is abelian so we can one minute we can interchange the position of this two by g5 b a plus a b which is right hand side okay अब एक question था कि इसको 2 a b क्यों नहीं लिखा a plus b का whole square is equal to a square plus 2 a b plus b square पढ़ते थे तो वो जो हम पढ़ते थे वो number system में पढ़ते थे और number system में जो multiplication है वो multiplication commutative property satisfy करता है commutative property की वाइज़ से a b is equal to b a हो जाएगा but here जब हम रिंग की बात कर रहे है तो जो operation dot लिया हुआ है वो dot हमारा multiplication नहीं है regular multiplication इसलिए we can't conclude that b a और a b ये equal होंगे addition abelian property satisfy addition commutative property satisfy कर रहे है therefore this is b a plus a b only it cannot be written as two times ab अब पर समझ में आ रहे है जो statics से हम बोलते आ रहे है कि हमारा addition usual addition नहीं है multiplication usual multiplication नहीं है zero zero नहीं है one one नहीं है जब तक के वो बोलकर दिया न गया हो आके बढ़ते हैं एक्जम्पल if every x if every x in r satisfy condition x square equal to x element per square is equal to element itself then prove that r is commutative means a dot b equal to b dot a so this is given x square is equal to x for all x belongs to r यहां दो star लगे है मतलब problem में कुछ twist है let a belongs to r so this implies minus a belongs to r by additive inverse g3 of r1 address की बात करनी है g3 of r1 हर element के लिए square और element same है तो minus a can be written as minus a का whole square by data minus a is minus a का square और यह जो minus a का square अभी फोरी देर पेले हमने meaning देखा था x square गा x into x तो this is minus a into minus a now it is equal to minus a into minus a is equal to a into a this is by result of ring theory अभी इसके बाद में जब हमारे एक्जम्पल सुनेंगे हम ring theory में results प्रूफ करेंगे यह minus into minus प्लस हो गया ऐसा पोल कर नहीं यूज कर रहे हम this is a result minus a into minus b is equal to a d यह प्रूफ करेंगे schooling में आपने इसको direct accept किया हुआ है ठीक है for the time being इसको ले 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 ते यह result ऐसा होता है यह प्रूफ करेंगे हम आगे तो माइन एंट इन इस ए एए एए इसकोड और एसकोड मतलब ए यहने क्या मिला हमको हमको मिला minus a is equal to a अब समझ में आले this is different structure हमारे regular number system में minus a और a equal नहीं हो तरहे तो यहां जो हम operation की बात कर रहे हैं वो operation भी हमारे regular operation नहीं है वो ring के operation है और यह जो condition दिये x square equal to x जब ऐसी यही condition satisfy हो रहे होगी तो we are getting minus a is equal to a ठीक है तो यह problem के अंदर एक और छोटा सा problem जैसा तैयार हो गया है कि when x square is equal to x then show that minus a is equal to a additive inverse of elements is the element itself हमको prove करने r must be commutative मतलब multiplication के लिए हमको property satisfy करा नहीं है देखे आगे यह भी हमने रिजल प्रूव क्या है minus a is equal to a for all a belongs to r now let two elements a and b in r which imply a plus b belongs to r by g1 of r1 closure property of r plus also by data a plus b is equal to a plus b का whole square और अभी थोड़ी जर पर हमने प्रूव किया था a plus b का whole square is a square plus a b plus b a plus b square आप डारेक्ट लिखे या a plus b into a plus b को expand करके पूरा पूरा बता दिए बहुत जादा समय नहीं लेगा यह आपका a square is given is a b square is b square will be by data और यह अपनी जगार लिखे a b plus b है यह रिजल्ट होगा a plus a b plus b a plus b अब सुनो यह जो left side है यहाँ पर a plus b लिखा हो और right side में a plus a b plus b a plus b अब addition के लिए r गूर्प की पाचों परबर्ट से रिखाय कर रहा है तो left cancellation law से a गया right cancellation law से b गया तो यहाँ बचा क्या यहाँ बचा हुआ तो कुछ नहीं है बट हम लिख सकते इसको इसको ऐसा लिख सकते right side में a a plus 0 plus b ऐसा लिखा जा सकता है तो left cancellation law से a गया right cancellation law से b गया तो left में बच गया 0 और right में बच गया a b plus b a मतलब दो elements का addition additive identity आ रहा है इसका मतलब one is additive inverse of another तो we can say that b a is additive inverse of a b symbolic language में लिखा उसको b a is equal to minus of a b लेकिन अभी थोड़ी दर पहले हमने यहां पर प्रूफ किया minus a याने a होता है under given conditions तो यह तो minus of a b है this will be a b by by 2 यह यहां पर number 2 इसको 2 लिसना परेंगर by 2 तो क्या हो गया a b is equal to b a यह तो हमने कोई दो element लिया था उसके लिए हमको commutative property satisfy होते दिख रही है therefore we can say that for all a comma b belongs to r b a is equal to a b or a b is equal to b a this implies r is commutative तो यह problem के अंदर दो problem बन गया है when x square equal to x for all element of ring then element and its additive inverses are same and r is commutative note a ring in which x square equal to x for all elements of ring r is satisfied then it is called as boolean ring और अभी हमने example प्रूब किया कि इस तरह की जो ring होती हो commutative ring है इसका मतलब we can conclude that boolean rings are commutative ring next problem छोटे छोटे से problem है इनको cover कर लेते हैं if a, b in r and m and n are integer where r is a ring then prove that n a m b is equal to n m a b ring के elements है a और b m और n integers है तो ring के elements के साथ इजी integers का product है तो ऐसा product product of integers into product of elements of ring ऐसा बन जाएगा solution given that a and b belongs to ring r and m and n are integers now n a means a plus a plus a plus a plus a plus n times तो left hand side से शुरू करते है n a into m b तो n a का मतलब हो किया a plus a up to n times m b का मतलब हो किया b plus b plus b up to m times तो अब यह left distributed से एक यो okay Virat घुला ब्रेकेट करते जाते है Left distributed नहीं है यह यह राइज यह पूरा ब्राकेट एक के साथ जे रहे πहले फिर यह पूरा ब्रैकेट फिर से एक के साथ पूरा ब्रैकेट ऐसा कड़ते n times होते चले जैंगा है तो a into bracket with b A into bracket with B ऐसा N time सर्च चलेगा हमने ये bracket को distribute क्या A के साथ A के साथ multiplication is distributed over addition so this is right distributed it is right distributed it should be right distributed so अब अब left distributed लगती property A के साथ B A के साथ B A के साथ B ऐसा करते चरते M time कर जाएंगा और ऐसे कितने terms हैं यहाँ पर ऐसे total N terms है तो यह सब AB plus AB plus AB M times फिर दूसरे term में भी AB plus AB plus AB M times और इस तरह के bracket कितने होगे हैं तो यह N times हों के bracket है तो यह दी इनको पूरा-पूरा calculate करें तो एक एक bracket में M terms हैं और ऐसे total number of brackets N हैं इसका मतलब इस अब प्लस AB plus AB अब तो M N times which means M N times AB which is right-hand side hence complete the solution next example if R is the system satisfying all the conditions for a ring with unit element unit element यह मतब G3 of R2 दिया हुआ है with the possible exemption of A plus B is equal to B plus A यहने A कीज दिया और A कीज ले लिया हुआ है G5 of R1 ले लिया commutativity for addition ले लिया और उसके जगा multiplicative identity दे दिया है prove that axiom A plus B equal to B plus A must hold in R and that R is thus a ring समझ लो problem का मतलब क्या है addition के लिए commutative property नहीं है उसके बदले multiplication के लिए identity property है prove करना है कि addition के लिए commutative property true हो रही है और जैसे addition के लिए commutative property true हो गई तो R becomes a ring पहले ring नहीं कहा है R is a system कहा है जहांसे पढ़िएगा problem को R is a system हमको इस तरह की system को ring बताना है देखिए unit element 1 belongs to R दिया है तो therefore we have 1.a is equal to a.1 is equal to a for all a belongs to R हमको a plus b is equal to b plus a यह शो करना है तो कोई दो element ले लेते a plus a और b belongs to R तो a plus b belongs to R तो मिल जाएगा by closure property that is G1 of the system all the condition offering R satisfy all the conditions offering except commutativity तो closure property से मिल जाएगा यह a plus b belongs to R now solve for a plus b into one plus one अब कुछ जो steps होती ना उनको याद रखना जरूरी है तो यह इसी तरह की step है इसको याद रखना जरूरी हो गया आपर a plus b into one plus one को solve किया जा सकत है यह one plus one को a के साथ distribute किया है one plus one a के साथ गया one plus one b के साथ गया this is multiplication is distributed over addition left नहीं होना right होना यह यह थोड़ा सा this is right distributivity अब यह left से distribute हो रहा है a one पर a one पर this is left distributivity और यहीं मनलो आपको कोई confusion नहीं चाहिए तो by distributivity लिखे direct हाँ यहीं आप specify करके लिखते by right distributivity by left distributivity तो मतलब एकदम vision clear है ऐसा थमझ में आता है plus फिर से यह b distribute हो रहे one पर फिर b a one पर आएगा b into one b into one अब क्योंकि one दिया हुआ है तो therefore a dot one is equal to one dot a is equal to a for all a belongs to our a dot one becomes a this becomes a a dot one becomes a b dot one becomes b b dot one becomes b by one तो यह तो अभी हमने a plus b into one plus one किया अब अब आप अल्सो वी कन राइट a plus b into one plus one as यहां पर जो पहले हमने रूल लगाया था अब प्लस वी को इदर डिस्टिबूट क्या था अब a plus b को इदी one पर डिस्टिबूट करें अब यह प्लस वी को वन पर फिर a plus b को वन पर यह जो है नो इस इस लफ्टिबूट की विटी और उसके बाद में राइट डिस्टिबूट की विटी यह वन दॉट यह वन को दे रहे एक साथ में राइट से a dot one b dot one a a dot one b dot one so which is a plus b plus a plus b यह अमने प्रूव क्या था a plus b into a plus b into one plus one is equal to a plus a plus b plus one a plus b और फिर से प्रूव क्या a plus b into one plus one is equal to a plus b plus a plus b तो दोनों की left hand side तो से मैं कहम क्या सकते right hand side equal है तो देखोर वी गेत a plus a plus b plus b is equal to a plus b plus a plus b यह दोनों right hand side equal अब देखों इसमें से left cancellation से a गाया था हमने कोई दो element लेकर चले थे तो we can write this for all a, b belongs to r तो इस इंपला है a plus b is equal to b plus a for all a, b belongs to a by cancellation laws in r plus group r plus तो community property true होगे addition के ले तो therefore we conclude that r with addition is an abelian group also r2 and r3 holds for given system and hence r is a ring okay now this will be our next session some special classes of rings आज के लिए यह ही रूपते हैं take care, bye bye, जैगनित, और हाँ एक मिनिट चैनल को यहीं सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना न भूलें आपलें